हिमाचल परदेश बागवानी विकास परियोजना के तहत मंडी जिला के बागवानों के लिए दो दिवस्य कारेशाला का आयोजन किया गया कारेशाला का शुबारंब डीसी मंडी मदन चोहान ने किया इस अबसर पर मदन चोहन ने बताया कि वीशी बैंक के सयोग से हिमाचल परदेश बागवानी विकास परियोजना का संचारन किया जा रहा है ताकि यहां के बागवानों को आधनिक तक्नीकों की जानकारी दी जा सके मदन चोहन ने बताया कि परियोजना के तहट सेब, चैरी, नाशपाती, खुमानी, पलम, आडू, आम, लीची और नीबू प्रजाती के साथ साथ अनार और अक्रोड जैसे फलों के उत्पादन को भी बढ़ावा मिलेगा इस परियोजना के तहट 18,200 हेक्टर नए बगीचे लगाने के अलावा 3,000 हेक्टर के पुराने बगीचों का जीवन उधार करने का लक्षे रखा गया है इसके साथ ही 8,800 हेक्टर क्षेतर में फल बगीचों की सुधारी विग्यानिक तक्नीकी के अंतरगत लाए जाना लक्षे में रखा गया है मादन चोहान ने बताया कि इस परियोजना को परदेश के सभी 12 जिलियों में लागू करके डेड़ लाख लाभारतियों को लाभ पहुंचाना है उपाएक्ट मंडी ने अधिक से अधिक बागवानों से इस परियोजना का लाभ उठाने का आहवान भी किया आपके मादन से सभी किसानों से भी यागरे करना चाहूंगा कि अब लेटेस जमाना जो हमारा आगया है लेटेस प्रांटिशन का आगया है हमारी प्रोड़क्शन जो है विजा वी वर्ल्ड लेवल पे बहुत कम है comparatively जितने एक हेक्टेर में हम एपल प्रोड्यूस करते हैं वो बहुत कम है चाइना के comparison में भी मैं कहूंगा क्योंकि मुझे HPMC में काम करने का भी थोड़ा सुभागे प्रात हुआ है उस वक्त हम ये study क्या करते थे खास करके एपल जूस कंसंट्रेट के लिए तो उस चीज़ को एट पार लाने के लिए वर्ड के हम लोगों को जो है ये rejuvenation plan और ये जो नई latest techniques है इनके साथ जाना पड़ेगा ताकि हमारी economy में जो है overall सुधार हो सके इस मौके पर भागवाने भी भाग के उपनिदेशक ने जानकारी देते हुए बताया कि वर्ड बैंक के सयोग से ये प्रोजेक्ट पूरे पांच वर्षों तक चलाया जाएगा ताकि अधिक से अधिक भागवानों को इसका लाब मिल सके वहीं उन्होंने शपस्ट किया कि इस प्रोजेक्ट के तहत पुराने पौदों को बदल कर अधिक लाब देने वाले नए पौदों को लगाने का लक्ष भी रखा गया है उन्होंने कहा कि परदेश में सबसे अधिक सेव का उत्पादन होता है लेकिन इसका उत्पादन अभी भी काफी कम है इसे बढ़ाने की दिशा में भी ये प्रियास किया जाएगा बोल्ड बेंक पोशित एक वाटिकर वर्याज़ मेंट पर काम कर रहा है ये अगले पांच सालों के लिए काम होना है इसमें इसमें मेंड जो हमारा थृस्ट होगा वो होगा जो हमारे जो बड़ाइटीज हैं जो जिसी भी फल्क के बड़ाइटीज हैं सेब राइबेटाय। की बाद करें तो हैपल की बाद करते हैं जोauthor buscar हो एरिया वो इपल सेद् सेंगे हम्तर है वैंव स्कूरटस के हम ईपल में हमारा productivity को बढ़ाना है quality को हमने enhance करना है और साथ में जो हमारी infrastructure है valuation है fruits के उसको हमने जो बढ़ावा देना है